सो हेलो ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है हमारी YouTube channel stock market hours में। तो हम लोग ने कल हमारे चैनल पे एक शॉर्ट अपलोड की थी। तो वो शॉर्ट में हम लोग ने क्या डिस्कस किया था कि यहाँ पे एक मार्केट रेंज बना रहा है। तो वो रेंज कौन सी थी? 39,662 से लेके 39,432 के लेवल में एक रेंज फॉर्म की थी। तो हम लोग ने ऐसे प्रिडिक्ट किया था कि ये मार्केट जो भी साइड में ब्रेकआउट देगा तो वो साइड में हम लोग 100 से 150 पॉइंट का एक Target लेके चलेंगे। ओके, ग्यारह बज के पैंतीस मिनट पे अपसाइड में ब्रेकआउट आया। तो अपसाइड में ब्रेकआउट आने के बाद में हम लोग ने यहाँ पे Entry की थी। जो Stoploss था वो ये जो स्विंग है उसका लो है, तो वो लो कितने का था? 39,088 के लेवल पे ये कुछ तो यहाँ पे लो था। ओके, तो ये जोन में हमारा Stoploss था और जो Target था हमारा वो कौन से लेवल पे तक मिला है, तो 39,766 के आसपास का एक Target मिला था। ओके, तो ये रेंज में हमें एक Target मिला था। तो ये जो Target था वो ऑलमोस्ट एक हंड्रेड पॉइंट का Target मिला था। ओके, तो ये किसी को Entry अगर मिली नहीं होगी, ओके, तो यहाँ पे और एक Entry मिल रही थी, तो वो कौन से बेस पे थी? तो जो Entry सेकंड मिल रही थी वो ट्रायंगल पैटर्न के बेस पे थी। अगर आप यहाँ पे रेजिस्टेंस और सपोर्ट ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे एक ट्रायंगल फॉर्म हो रहा था। तो यहाँ से एक मार्केट ने रेजिस्टेंस लेना चालू किया था। मार्केट ये रेंज तक आने के बाद में यहाँ पे मार्केट डाउन साइड में जा रहा था, तो ये हो गया इसका रेजिस्टेंस। और जो सपोर्ट निकल के आ रहा था वो डाउन साइड से फर्स्ट जो स्विंग मारा था लो मार्केट ने, तो वहाँ से एक सपोर्ट निकल के आ रहा था। मार्केट यही सपोर्ट कंटिन्यूसली ले रहा था। ओके, तो ये जो था वो सपोर्ट ले रहा था मार्केट ये लेवल पे। ओके, तो यहाँ पे हमें Entry कब मिली थी? तो यहाँ पे अगर आप Entry देखोगे तो यहाँ पे Entry मिली थी हमको चौदह बज के बीस मिनट पे, यानी ये कितने होते हैं, दो बज के बीस मिनट पे यहाँ पे हमें Entry मिली थी। ओके, तो ये कैंडल पे हम लोग ने एंटर किया था। तो जो हमारा Stoploss था वो कहाँ तक का होगा? तो जो Stoploss था हमारा, तो ये जो प्रीवियस स्विंग का हाई है वहाँ तक का आप एसएल रख सकते थे। तो thirty nine thousand six zero six का जो था वो आपका एसएल था। ओके, तो Target आप किस बेस पे डिसाइड कर सकते थे? तो यहाँ पे जो ट्रायंगल का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लेना चालू किया था, तो वहाँ तक का आप Target ले सकते थे। तो thirty nine thousand four twenty nine की जो लेवल है वहाँ तक का आप Target लेके चल सकते थे। तो यहाँ पे अगर मार्केट देखोगे तो सेम लेवल पे आने के बाद में मार्केट ने एक कंसोलिडेशन दिया है। तो कि ये रेंज में मार्केट ने एक कंसोलिडेशन दिया है, तो वो कंसोलिडेशन पे भी एक और एक Entry बन रही थी प्राइस एक्शन के बेस पे। तो यहाँ पर आप देखोगे तो ये सेम लेवल का मार्केट ने जब डाउन साइड में वो ब्रेकआउट दिया है, वो स्विंग का लो जो thirty nine thousand four zero one का जो लो है वो ब्रेकआउट देने के बाद में यहाँ पे मार्केट ने फिर से गिरावट दिखी है मार्केट में। तो यहाँ पे और एक Entry बन रही थी जो प्राइस एक्शन के बेस पे थी। तो यहाँ पे अगर आप Stoploss बोलोगे तो यहाँ पे Stoploss कौन से लेवल का निकल के आ रहा था, तो ये जो स्विंग का हाई है Thirty nine thousand five hundred and twelve का जो लेवल है वहाँ तक का आप Stoploss रख सकते थे। अगर ये इतना बड़ा Stoploss आपको रखना नहीं होगा तो ये सेपर साइड का एक्चुअली Stoploss है, बट अब अगर आपको ये अवॉइड करना होगा Stoploss तो आप ये जो ब्रेकआउट आया था, जो कैंडल पे ब्रेकआउट आया था, वो भी आप Stoploss रख सकते थे। वो कौन से लेवल का था, thirty nine thousand four hundred and fifty six की जो लेवल है वहाँ तक का आप Stoploss रख सकते थे। ओके, तो मार्केट ने यहाँ से एक अच्छी खासी गिरावट दी है, कहाँ तक की दी है तो वो ऑलमोस्ट यहाँ से मार्केट हंड्रेड पॉइंट गिरा है। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो thirty nine thousand two hundred and ninety three या नाइन्टी फाइव के आसपास मार्केट गिरा है। ओके, जो हम लोग ये वीडियो प्रोवाइड करते हैं वो टोटली एजुकेशन पर्पज़ के लिए होती है, क्योंकि यहाँ पे जो Beginners होते हैं मार्केट में, जो न्यू ट्रेडर्स होते हैं, उन्हें पता नहीं होता कि एंट्रीज किस तरह से ली जाती है, कहाँ पे आप Stoploss प्लान कर सकते हो, कहाँ पे Target ले सकते हो। तो ये कुछ जो वीडियोस होती है वो उनके लिए होती है टोटली, क्योंकि वो उन्हें कुछ आइडिया नहीं रहता। ओके, तो यहाँ पे हम लोग कोई भी टिप्स प्रोवाइड नहीं करते कॉल वगैरह। तो जो कोई हमारे वीडियोस देख के Entry करता होगा तो वो वो लोग अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र रहते हैं उनको पूछने के बाद ही ट्रेड करना। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.